नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मंत्री नवाब मलिक को हाई कोर्ट ने राहत दी है। अदालत ने समीर वानखेड़े के पिता की उस मांग को ठुकरा दिया है जिसमें उन्होंने मंत्री नवाब मलिक द्वारा उनके परिवार के खिलाफ दिए जाने वाले बयानों पर रोक लगाने की मांग की थी। उधर Bigg Boss fame एक्ट्रेस अर्शी खान एक कार हादसे में बुरी तरह जख्मी हो गई है। उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि ये एक्सीडेंट दिल्ली के मालवीय नगर इलाके में हुआ। इस बीच सातारा जिला बैंक के चुनाव में महाविकास आघाड़ी को तगड़ा झटका लगा है। गृह राज्य मंत्री शंभूराज देसाई, राष्ट्रवादी के विधायक शशिकांत शिंदे सिर्फ एक वोट के अंतर से चुनाव हार गए हैं। राहत भरी खबर यह है कि एसटी कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी हो सकती है। परिवहन मंत्री तथा एसटी महामंडल के अध्यक्ष अनिल परब और राकांपा अध्यक्ष शरद पवार की मुलाकात के दौरान कई विकल्पों पर चर्चा हुई। इससे कयासों को बल मिल रहा है। इसके अलावा सूचना अधिकार कानून के तहत जानकारी मिली है कि कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए मुख्यमंत्री राहत कोष में कोविड 19 के लिए खोले गए अलग खाते में मदद की अपील के बाद लोगों ने मोटी रकम जमा की है। इसमें बची रकम के नियोजन की कोई सही जानकारी नहीं दी जा रही है, जिससे शक गहरा रहा है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
बॉम्बे हाईकोर्ट ने एनसीबी के क्षेत्रीय निदेशक समीर वानखेड़े के पिता की उस मांग को ठुकरा दिया जिसमें उन्होंने मंत्री नवाब मलिक द्वारा उनके परिवार के खिलाफ दिए जाने वाले बयानों पर रोक लगाने की मांग की थी। हालांकि अदालत ने यह कहा कि नवाब मलिक को पुख्ता होने के बाद ही कोई बात कहनी चाहिए। न्यायमूर्ति माधव जामदार ने हालांकि कहा कि प्रथम दृष्टया वानखेड़े के खिलाफ मलिक के ट्वीट द्वेष और व्यक्तिगत दुश्मनी से प्रेरित थे। वानखेड़े एक सरकारी अधिकारी हैं। मलिक द्वारा उनके खिलाफ लगाए गए आरोप एनसीबी क्षेत्रीय निदेशक के सार्वजनिक कर्तव्यों से संबंधित गतिविधियों वाले थे, इसीलिए मंत्री को उनके खिलाफ कोई भी बयान देने के से पूरी तरह प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता। हालांकि मंत्री को वानखेड़े या उनके परिवार के खिलाफ तथ्यों के उचित सत्यापन के बाद ही बयान देना चाहिए। वानखेड़े के पिता ज्ञानदेव द्वारा इस संबंध में किए गए अंतरिम अनुरोध पर उच्च न्यायालय का फैसला आया। मलिक का आरोप है कि समीर वानखेड़े एक मुस्लिम परिवार में पैदा हुए थे। उन्होंने अनुसूचित जाति का होने का दावा करते हुए केंद्र सरकार की नौकरी हासिल की थी। वानखेड़े के पिता ज्ञानदेव ने इस महीने की शुरुआत में उच्च न्यायालय में मलिक के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर किया था, जिसमें अन्य बातों के अलावा मंत्री को उनके और उनके परिवार के खिलाफ सोशल मीडिया पर अपमानजनक बयान पोस्ट करने से रोकने का अनुरोध किया गया था। ज्ञानदेव वानखेड़े ने भी एक करोड़ पच्चीस लाख रुपयों का जुर्माना मांगा है।
Bigg Boss fame एक्ट्रेस अर्शी खान एक कार हादसे में बुरी तरह से जख्मी हो गई हैं, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया। बताया जा रहा है कि यह एक्सीडेंट दिल्ली के मालवीय नगर इलाके में हुआ। हालांकि अर्शी खतरे से बाहर हैं, वह डॉक्टरों की देखरेख में हैं। रिपोर्ट के मुताबिक अर्शी खान अपनी मर्सिडीज कार में थी जिस वक्त यह हादसा हुआ। एक्सीडेंट दिल्ली के मालवीय नगर के पास शिवालिक रोड पर हुआ। उस दौरान उनका असिस्टेंट भी उनके साथ था। जैसे ही कार टकराई, एयरबैग ओपन हो गए, जिससे वह गंभीर चोटों से बच गई। हालांकि सीने में दर्द होने की शिकायत के बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। अर्शी शूटिंग के सिलसिले में दिल्ली गई थी। अर्शी पहले बार 2017 में बिग बॉस के 11वें सीजन में चर्चा में आई थी। इसके बाद वह बिग बॉस 14 में भी बतौर चैलेंजर नजर आई थी। शो से बाहर आते ही अर्शी को निर्देशक दुष्यंत सिंह की फिल्म त्राहिमाम का प्रस्ताव मिला था। काम के अलावा अर्शी अपने बयानों और सोशल मीडिया पर अपनी बोल्ड इमेज शेयर करने की वजह से खबरों में छाई रहती है। अर्शी खान विश और Savitri Devi college and hospital जैसे टीवी धारावाहिकों में भी नजर आ चुकी है। वह जल्द ही टीवी पर स्वयंवर शो आएंगे तेरे सजना में नजर आएंगी। अर्शी के हसरत भी बॉलीवुड में करियर बनाने की है। सातारा जिला बैंक के चुनाव में महाविकास आघाड़ी को तगड़ा झटका लगा है। गृह राज्य मंत्री शंभूराज देसाई, राष्ट्रवादी के विधायक शशिकांत शिंदे चुनाव हार गए हैं। शशिकांत शिंदे के केवल एक वोट से पराजय मिलने से राष्ट्रवादी कांग्रेस को तगड़ा झटका लगा है। पाटन में शंभूराजे देसाई व पाटनकर परस्पर विरोधी माने जाते हैं। पाटन प्राथमिक कृषि पटपुरवता पाटन प्राथमिक कृषि पट पुरवठा निर्वाचन क्षेत्र में पूर्व मंत्री विक्रम सिंह पाटनकर के पुत्र सत्यजीत सिंह पाटनकर को अट्ठावन वोट मिले। उन्होंने चुनाव में गृह राज्य मंत्री शंभूराज देसाई को पराजित कर दिया। जावली सेवा विकास सोसाइटी निर्वाचन क्षेत्र से राष्ट्रवादी के विधायक शशिकांत शिंदे को एक वोट के अंतर से हरा दिया गया है। इस चुनाव में उनके विरोधी ज्ञानदेव राजने विजयी हुए। शशिकांत शिंदे को 24 वोट मिले, जबकि राजने को 25 वोट मिले। सातारा जिला बैंक के 21 सीटों के लिए यह चुनाव हुआ था। इनमें से विधायक शिवेंद्र सिंह राजे सहित 10 सीटों पर निर्विरोध चुनाव हुआ। रविवार को 11 सीटों के लिए वोटिंग हुई थी। इसकी काउंटिंग आज सुबह शुरू हुई। इसमें पहला परिणाम शशिकांत शिंदे का आया। इस चुनाव परिणाम को लेकर राजनीतिक हलकों में भारी बेचैनी है। वहीं हार के कारणों के लिए राष्ट्रवादी कांग्रेस मंथन कर रही है। एसटी कर्मचारियों के वेतन में बढ़ोतरी हो सकती है। परिवहन मंत्री तथा एसटी महामंडल के अध्यक्ष अनिल परब और राकांपा अध्यक्ष शरद पवार की मुलाकात के दौरान कई विकल्पों पर चर्चा हुई। परब ने कहा कि एसटी कर्मचारियों की हड़ताल खत्म करने के लिए बीच का रास्ता निकाला जा रहा है। इसमें एसटी कर्मचारियों के वेतन बढ़ाने का भी विकल्प शामिल है, लेकिन सरकार अभी तक किसी अंतिम फैसले पर नहीं पहुंची है।
परब ने कहा कि एसटी महामंडल का राज्य सरकार में विलय की मांग के अध्ययन के लिए बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेश पर कुंटे समिति का गठन किया जा चुका है। कुंटे समिति की रिपोर्ट मिलने के बाद सरकार उसको स्वीकार करेगी। दूसरी ओर केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने कहा कि केंद्र सरकार को एसटी कर्मियों की हड़ताल खत्म करने के लिए महाराष्ट्र सरकार को सीधे निर्देश देना चाहिए। केंद्र सरकार को स्पष्ट कहना चाहिए कि यदि राज्य सरकार हड़ताल तत्काल खत्म नहीं कराएगी तो राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को हस्तक्षेप करने का अधिकार दिया जाएगा। राणे ने कहा कि पवार चाहते तो वो एसटी कर्मियों के हित का फैसला लेने के लिए निर्देश दे सकते हैं, लेकिन पवार एसटी कर्मियों की हड़ताल का हल कभी नहीं निकालेंगे, वह केवल मामले को लटकाए रखते हैं। सूचना अधिकार कानून के तहत जानकारी मिली कि कोरोना संक्रमण से निपटने के लिए मुख्यमंत्री राहत कोष में कोविड 19 के लिए खोले गए अलग खाते में मदद की अपील के बाद लोगों ने मोटी रकम जमा की। अब तक इस खाते में सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए जमा करवाए गए। इसमें से 606 करोड़ रुपए अब भी कोष में मौजूद हैं, जबकि एक सौ बयानवे करोड़ रुपए खर्च किए गए। आरटीआई कार्यकर्ता ने मुख्यमंत्री सचिवालय से जमा की गई कुल राशि, खर्च और शेष राशि की जानकारी मांगी थी। जवाब में मुख्यमंत्री राहत कोष प्रकोष्ठ ने जो जानकारी दी उसके मुताबिक कुल सात सौ निन्यानवे करोड़ रुपए जमा हुए, जिसमें से 606 करोड़ रुपए अभी शेष हैं, बाकी रकम खर्च कर दी गई है। आरटीआई कार्यकर्ता का आरोप है कि फंड सिर्फ कोविड के मकसद के लिए था, इसीलिए इसकी पूरी रकम खर्च की जानी चाहिए थी, लेकिन सरकार 25% रकम ही आवंटित कर सकी। सरकार ने 606 करोड़ रुपए क्यों बचा रखे हैं, इसका खुलासा किया जाना चाहिए। उपलब्ध करवाई गई जानकारी के मुताबिक कोष से कुल एक सौ बयानवे करोड़ पचहत्तर लाख नब्बे हजार बारह रुपए खर्च किए गए। इनमें से कई मदों में राशि जारी की गई, जिसका उल्लेख तो है, मगर शेष रकम को लेकर नियोजन की क्या योजना है, इसकी जानकारी नहीं दी गई है।
ठंड देश को आगोश में लेने को बेचैन है, लेकिन राजनीतिक तपिश कम होने का नाम नहीं ले रही है। भाजपा की धुर विरोधी नेता ममता बनर्जी इन दिनों दिल्ली में है और विपक्ष को लामबंद करने में लगी है। कई ज्वलंत मुद्दों पर वह उन्हें मुखर कर रही है ताकि शीत सत्र में सरकार की मुश्कें कसी जा सके। वहीं तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के बाद केंद्र सरकार अब बीच विधेयक लाने की तैयारी में है। इस बीच राष्ट्रीय जांच एजेंसी अर्थात एनआईए जम्मू कश्मीर में ताबड़तोड़ छापेमारी कर रही है। उसे आशंका है कि देश को अस्थिर करने के लिए विदेशों से कुछ संगठनों को धन उपलब्ध कराया जा रहा है। तो रेलवे ने आखिरकार रामायण एक्सप्रेस के वेटर्स की वर्दी में बदलाव कर दिया है। संतों ने वेटर्स की भगवा पोशाक को हिंदू धर्म का अपमान बताते हुए इसको न बदले जाने पर 12 दिसंबर को दिल्ली में ट्रेन रोकने की धमकी दी थी। उधर मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना ने कहा कि शासकों में 14 अवगुण होते हैं, उन्हें रोजाना इस बात का विश्लेषण करना चाहिए कि उनकी तरफ से लिए गए फैसले उचित है या नहीं। देश की इन पांच प्रमुख खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
त्रिपुरा में टीएमसी यूथ ब्रिगेड की अध्यक्ष सायोनी घोष की गिरफ्तारी के विरोध में टीएमसी के सांसदों ने दिल्ली में धरना दिया था। पहले सांसद इस मुद्दे को लेकर गृह मंत्री से मुलाकात करना चाहते थे, लेकिन मिलने का समय न मिल पाने से नाराज सांसदों ने नॉर्थ ब्लॉक पर धरना दिया। उधर त्रिपुरा में टीएमसी सांसदों ने भाजपा कार्यकर्ताओं पर मारपीट का आरोप लगाया है। सांसदों का कहना है कि भाजपा कार्यकर्ताओं ने उनके साथ पुलिस स्टेशन में घुसकर मारपीट की। तृणमूल कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में इस मुद्दे पर तनाव के बीच आज मंगलवार को ममता बनर्जी कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात कर सकती हैं। बताया जा रहा है कि कई मुद्दों को उठाकर वह विपक्ष को एकजुट करने के प्रयास में लगी है। शीत सत्र के पहले यह गुटबंदी केंद्र की भाजपा सरकार के लिए मुश्किलें पैदा कर सकती है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का यह दिल्ली दौरा 25 नवंबर को समाप्त हो जाएगा। इससे पहले 24 नवंबर को उनका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने का कार्यक्रम है। इस मुलाकात के दौरान ममता बनर्जी बीएसएफ के अधिकार क्षेत्र के विस्तार का मुद्दा उठाएंगी। दिल्ली दौरे से पहले ममता बनर्जी ने बयान दिया था कि वह पीएम के सामने बीएसएफ के अधिकार क्षेत्र का मुद्दा उठाएंगी। केंद्र सरकार तीन कृषि कानूनों को रद्द करने की घोषणा के बाद आगामी संसद के शीतकालीन सत्र में बीज विधेयक 2019 पेश कर सकती है। सरकार का मकसद किसानों को उचित दर पर गुणवत्तापरक प्रामाणिक बीज मुहैया करवाना है, जिससे वह अधिक से अधिक उपज पैदा कर सके। विधेयक में खराब बीज पर कंपनी पर अधिकतम पाँच लाख रुपए का जुर्माना व एक साल की कैद का प्रावधान है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के प्रस्तावों को बीज विधेयक 2019 में शामिल कर लिया गया है। विधेयक को जल्द ही कैबिनेट के पास मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। इसके बाद विधेयक को संसद के शीतकालीन सत्र में पेश किया जा सकता है। दूसरी तरफ सरकार के बीज विधेयक को लेकर किसान संगठन व बीज कंपनियां विरोध में हैं। यही कारण है कि वर्ष 2000 से 2019 तक इसे संसद से पारित नहीं करवाया जा सका। बता दें हैं कि कृषि विभाग के वैज्ञानिक व बीज कंपनियों के बीच साठगांठ है, इसीलिए सरकार के प्रयास को हर बार झटका लगता है। भारत में वर्ष 1966 में पहला बीज अधिनियम बना था। लगभग चौपन वर्ष के काल खंड में विभिन्न नई तकनीकों जैसे बीटी जीन, टर्मिनेटर जीन, बीज नियंत्रण आदेश ने आकार लिया। अंततः नए बीज अधिनियम की आवश्यकता महसूस की गई। राष्ट्रीय जांच एजेंसी अर्थात एनआईए जम्मू कश्मीर में ताबड़तोड़ छापेमारी कर रही है। उसे आशंका है कि देश को अस्थिर करने के लिए विदेशों से कुछ संगठनों को धन उपलब्ध करवाया जा रहा है। इसी क्रम में एनआईए को पुख्ता जानकारी मिली थी कि कुछ एनजीओ और ट्रस्ट ने तथाकथित दान और व्यवसायिक योगदान के माध्यम से देश और विदेश से धन एकत्रित कर उनका उपयोग केंद्र शासित प्रदेश में आतंकवादी गतिविधियों के वित्त पोषण के लिए किया है। अधिकारियों ने कहा कि इस मामले में Jammu Kashmir coalition of सिविल सोसाइटी के समन्वयक खुर्रम परवेज को शहर में उनके सोनावार आवास पर छापेमारी के दौरान हिरासत में लिया गया। पिछले साल 28 अक्टूबर को एनआईए ने कुछ तथाकथित गैर सरकारी संगठनों और ट्रस्टों द्वारा धर्मार्थ गतिविधियों के नाम पर भारत तथा विदेश में धन जुटाने और फिर उन पैसों का इस्तेमाल जम्मू कश्मीर में अलगाववादी गतिविधियों को अंजाम देने के मामले में घाटी में परवेज के आवास सहित 10 स्थानों और बेंगलुरु में एक स्थान की तलाशी ली थी। एजेंसी ने कहा था कि 8 अक्टूबर 2020 को भारतीय दंड संहिता और गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम कानून की धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया था। रेलवे ने आखिरकार रामायण एक्सप्रेस के वेटर्स की वर्दी में बदलाव कर दिया है। नए बदलाव के तहत रेलवे ने वेटर्स के लिए वर्दी के तौर पर सामान्य शर्ट, पतलून और पारंपरिक टोपी को अपनाया है। हालांकि वेटर्स भगवा मास्क और दस्ताने पहने रहेंगे। संतों ने वेटर्स की भगवा पोशाक को हिंदू धर्म का अपमान बताते हुए इसको न बदले जाने पर 12 दिसंबर को दिल्ली में ट्रेन रोकने की धमकी दी थी। भारतीय रेलवे ने एक बयान में कहा कि यह सूचित किया जाता है कि वेटर्स की पेशेवर पोशाक पूरी तरह से बदल दी गई है। उज्जैन अखाड़ा परिषद के पूर्व महासचिव अवधेश पुरी ने कहा कि हमने दो दिन पहले रेल मंत्री को एक पत्र लिखा था, जिसमें हमने रामायण एक्सप्रेस में जलपान और भोजन परोसने वाले वेटर्स के भगवा पोशाक पहनने को लेकर विरोध जताया था। उन्होंने कहा कि साधु की तरह टोपी के साथ भगवा पोशाक पहनना और रुद्राक्ष की माला पहनना हिंदू धर्म और उसके संतों का अपमान है। बता दें कि रामायण सर्किट ट्रेन 7 नवंबर को सफदरगंज रेलवे स्टेशन से रवाना हुई थी। यह ट्रेन भगवान राम के जीवन से जुड़े 15 स्थानों का भ्रमण करेगी। ट्रेन अपने रूट के तहत 7,500 किलोमीटर से अधिक की दूरी तय करते हुए ट्रेन तीर्थ यात्रियों को अयोध्या, प्रयाग, नंदीग्राम, जनकपुर, चित्रकूट, सीतामढ़ी, नासिक, हम्पी और रामेश्वरम जैसे स्थानों पर ले जाएगी। मुख्य न्यायाधीश एन वी रमन्ना ने कहा कि शासकों को रोजाना इस बात का विश्लेषण करना चाहिए कि उनकी तरफ से लिए गए फैसले उचित हैं या नहीं। शासकों को ये भी परखना चाहिए कि उनके अंदर कोई बुराई तो नहीं। आंध्र प्रदेश के पुट्टपर्थी नगर में श्री सत्य साई उच्च शिक्षा संस्थान के चालीसवें दीक्षांत समारोह में उन्होंने महाभारत और रामायण का हवाला देते हुए कहा कि शासकों में चौदह अवगुण होते हैं, इन्हें दूर रखने की कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में जनता ही सर्वोपरि होती है, ऐसे में सरकार की ओर से जो भी फैसला लिया जाए उसका फायदा जनता को जरूर मिलना चाहिए। सत्य साई बाबा भी यही बात कहते थे। दुर्भाग्य से आधुनिक शिक्षा प्रणाली केवल उपयोगी कार्य पर ध्यान केंद्रित करती है। ऐसी प्रणाली शिक्षा के उस नैतिक या आध्यात्मिक पहलू पर आधारित नहीं है जो छात्रों के चरित्र निर्माण के अलावा उनमें सामाजिक चेतना व जिम्मेदारी का भाव जगाने पर जोर देती है।
न्यायमूर्ति ने सत्यसाई को सेवा का सबसे बड़े समर्थक बताया है। उन्होंने कहा कि सत्यसाई का मतलब प्यार था, सत्यसाई का मतलब सेवा था, सत्यसाई का मतलब त्याग था। शिक्षा से लेकर स्वास्थ्य, स्वच्छ पेयजल की उपलब्धता और राहत कार्यों के जरिए बाबा ने दुनिया को हमेशा सेवा का मार्ग दिखाया है।
पिछले साल पूरी दुनिया को कमरे में कैद करने वाला कोरोना फिर सिर उठाने लगा है। वैक्सीनेशन के बावजूद यूरोपीय देशों में इस महामारी का प्रकोप एक बार फिर बढ़ता जा रहा है। अमेरिका में तो हालात पिछले साल नवंबर की तरह बनते दिख रहे हैं। इस लड़ाई के अलावा यूक्रेन और रूस के बीच तनाव बढ़ता जा रहा है। रूस ने यूक्रेन की सीमा के पास बयानबे हजार सैनिक तैनात किए हैं और नए साल की शुरुआत में उसके हमले की आशंका बढ़ रही है। इस बीच पाकिस्तान अमेरिका को मनाने के लिए हर कवायद में जुटा है। उसके विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी कोई भी प्रयास हाथ से जाने नहीं दे रहे हैं। उधर अफगानिस्तान में तालिबान अपने खिलाफ होने वाली आलोचनाओं को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है। उसने मीडिया का मुंह बंद कराने के लिए सख्त दिशा निर्देश भी जारी किया है। दूसरी तरफ चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा है कि चीन अपने पड़ोसी छोटे देशों पर भी दक्षिण चीन सागर को लेकर हावी नहीं होना चाहता है। वे और उनका देश दक्षिण एशिया पर किसी तरह प्रभाव जमाना नहीं चाहता है, लेकिन फिलीपीन के कदम से तनातनी बढ़ रही है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहें हमारे साथ।
यूरोपीय देशों में कोरोना महामारी का प्रकोप एक बार फिर बढ़ता ही जा रहा है। वैक्सीनेशन के बावजूद मामलों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। हालात पिछले साल नवंबर की तरह बनते दिख रहे हैं। वहीं महामारी से सबसे अधिक प्रभावित रहने वाले देश अमेरिका में मामलों में फिर उछाल देखने को मिल रहा है। एक रिपोर्ट के अनुसार यूएस में वैक्सीनेशन के बावजूद सबसे संक्रामक डेल्टा वेरिएंट के मामले तेजी से आ रहे हैं। अमेरिकी स्वास्थ्य और मानव सेवा विभाग की एजेंसी की तरफ से जारी आंकड़ों की माने तो अमेरिका के कई हिस्सों में कोविड 19 के मरीजों के बढ़ने की स्थिति पिछले साल नवंबर की तरह ही खराब है। एक साल की तुलना में इस साल नवंबर में कोरोना से संक्रमित या संदिग्ध मरीजों से ज्यादा आईसीयू बेड लिया है। प्रति व्यक्ति संक्रमितों के मिलने की दर मिशिगन में सबसे ज्यादा है। बता दें कि पिछले दो महीनों से अमेरिका में मामले घट रहे थे, लेकिन दो सप्ताह से अचानक ही दैनिक मामलों में बढ़ोतरी हो रही है। इसके पीछे डेल्टा वेरिएंट को बड़ा कारण माना जा रहा है। अमेरिका के अलावा जर्मनी, फ्रांस और इंग्लैंड जैसे देशों में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। वहीं ऑस्ट्रेलिया में सख्त लॉकडाउन लगा हुआ है। जानकारों के मुताबिक वैक्सीनेशन की सुरक्षा भी धीरे-धीरे कम हो रही है। यूक्रेन के शीर्ष जनरल ने चेतावनी दी कि रूस ने उनके देश की सीमा के पास बयानबे हजार सैनिक तैनात किए हैं और जनवरी के अंत तक पुतिन हमले की तैयारी कर रहे हैं। रूसी सेना ने यूक्रेन के पास टैंक, तोपें, मिसाइलों और युद्धपोतों की सीमा के पास तैनाती की है। यूक्रेन के अनुसार रूस तीन तरफ हमला करने की तैयारी कर रहा है। उत्तर में बेलारूस, पूर्व में विद्रोहियों के इलाके और काला सागर में क्रीमिया से हमले की तैयारी कर रहा है।
इसके तहत पोर्ट से सटे शहरों में समुद्री रास्तों से सैनिकों को भेजने, पूर्व में हवाई हमले, तोपों से गोले बरसाने और हथियारबंद वाहनों से हमला करने की योजना शामिल है। मिलिट्री टाइम्स की ओर से शेयर किए गए एक नक्शे के मुताबिक यूक्रेन के जासूसों का भी अनुमान है कि रूस यूक्रेन पर खूनी कब्जे की तैयारी में है। इस नक्शे में कहा गया है कि रूस यूक्रेन की इतनी जमीन पर कब्जा करना चाहता है कि क्रीमिया पर उसका कब्जा भी छोटा पड़ जाएगा। उधर रूस ने यूक्रेन के जनरल के दावे को खारिज कर दिया। रूस ने कहा कि यूक्रेन को बड़े पैमाने पर हथियारों की आपूर्ति की गई और वह सीमा पर अपने सैनिकों को मजबूत कर रहा है। लेकिन अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने भी चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि हम नहीं जानते कि पुतिन आखिरकार चाहते क्या हैं, पर वह जो भी कुछ कर रहे हैं वह आगामी खतरे का संकेत दे रहा है। पाकिस्तान हर हाल में अमेरिका के साथ अपने रिश्तों को मजबूत करने की कोशिश में जुटा हुआ है। यही कारण है कि पाकिस्तानी विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी अमेरिकी नेताओं ने लगातार मुलाकात कर रहे हैं। अफगानिस्तान से अमेरिकी सेना की वापसी और सैन्य बेस को लेकर हुए विवाद के बाद राष्ट्रपति जो बाइडेन पाकिस्तान से खफा हैं। राष्ट्रपति बनने के बाद उन्होंने आज तक इमरान खान से बात तक नहीं की है। अब शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि उनका देश अमेरिका के साथ अपने पुराने संबंधों को और मजबूत करना चाहता है। कुरैशी ने अमेरिका संसद की प्रतिनिधि सभा की विदेश मामलों की समिति के अध्यक्ष ग्रेगरी मिक्स और एचएफएसी की एशिया उपसमिति के अध्यक्ष अमी बेरा के साथ मुलाकात भी की। कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान भू अर्थशास्त्र की अनिवार्यता का अनुसरण कर रहा है और देश को व्यापार, निवेश और वित्त का केंद्र बनाने के लिए दृढ़ संकल्पित है। उन्होंने अमेरिकी कंपनियों को अन्य बढ़ते क्षेत्रों से लाभांश प्राप्त करने के अलावा पाकिस्तान के IT और स्वास्थ्य क्षेत्रों में निवेश करने के लिए आमंत्रित किया है। दूसरा कारण पाकिस्तान के ऊपर लगा एफएटीएफ का प्रतिबंध भी है। अफगानिस्तान में तालिबानी कब्जे के बाद से ही वहां की स्थिति पर चिंता बनी हुई है। तालिबानी सत्ता अपनी छवि को सुधारने के लिए अपने खिलाफ होने वाली आलोचनाओं को भी बंद करना चाहती है। मीडिया का मुंह बंद कराने के लिए तालिबान ने सख्त दिशा निर्देश भी जारी किए। मानवाधिकार समूह ने चिंता जाहिर करते हुए इसे मीडिया और खासकर महिलाओं के लिए विनाशकारी बताया। एक बयान में कहा गया कि तालिबान के खुफिया अधिकारियों ने उन पत्रकारों को जान से मारने की धमकी दी है जिन्होंने तालिबानी अधिकारियों की आलोचना की। इसके अलावा पत्रकारों को प्रकाशन से पहले अनुमोदन के लिए सभी रिपोर्ट जमा करने के निर्देश भी दिए गए। एक पत्रकार ने बताया कि तालिबानियों द्वारा घरों की तलाशी लेने और लोगों को पीटने वाली खबर प्रसारित करने पर डिप्टी गवर्नर ने उसे कार्यालय बुलाया और उसे धमकी देते हुए कहा कि अगर वह फिर से ऐसा कुछ प्रसारित करता है तो वह उसे टाउन स्क्वायर में लटका देगा।
अन्य कई मीडिया कर्मचारियों ने अपने रिपोर्ट में ये भी शिकायत की कि भारी हथियारों से लैस तालिबान के खुफिया अधिकारियों ने उनके कार्यालयों को दौरा कर पत्रकारों को चेतावनी दी। इसके अलावा प्रकाशनों में तालिबान शब्द की जगह इस्लामिक अमीरात का उपयोग करने को कहा। चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा कि वो और उनका देश दक्षिण एशिया पर किसी तरह प्रभाव जमाना नहीं चाहता। उन्होंने ये भी कहा कि चीन अपने पड़ोसी छोटे देशों पर भी दक्षिण चीन सागर को लेकर हावी नहीं होना चाहता है। ये बातें शी ने आसियान देशों की एक तीसवीं वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के दौरान कही। शी ने कहा कि वो अपने सभी पड़ोसी देशों से दोस्ताना रिश्तों का इच्छुक है। साथ ही ये भी कहा कि चीन न तो किसी को दबाने का इच्छुक है और न ही पूरे क्षेत्र में नायक के तौर पर सामने आना चाहता है। दूसरी तरफ चीनी नाकेबंदी के बीच फिलीपींस ने दक्षिण चीन सागर में एक रेत के ढेर यानी शाओल में दो रसद नौकाएं भेजी। यह सेकेंड थॉमस नामक इस शाओल में पहले से तैनात फिलीपींस के मरीन गार्ड्स को रसद पहुंचा रही है। इससे पहले चीनी तटरक्षकों ने वाटर कैनन चलाकर फिलीपींस से भेजी गई तीन नौकाएं रोकी थी। चीन इस क्षेत्र से हटने के लिए कहता रहा है, जबकि 2016 के विश्व न्यायाधिकरण के निर्णय के तहत यह क्षेत्र चीन के नियंत्रण में नहीं आता है। फिलीपींस का कहना है कि यह सेकेंड थॉमस शाओल वैश्विक कानून के मुताबिक उनके समुद्री आर्थिक क्षेत्र का हिस्सा है। रसद नौकाएं रोकने के बाद उसने चीन को चेताया था कि अमेरिका फिलीपींस के उन्नीस सौ बावन के सैन्य समझौते के तहत उसकी नागरिक नौकाओं पर अपने हमले परिणाम चीन को भुगतना पड़ सकता है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।